स्वागत है आपका हमारे चैनल yoga education India में। विद्यार्थियों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित होने वाला है। आप बगैर स्किप किए इसको ध्यान से देखना और पूरा वीडियो अंत तक ज़रूर देखना। चलिए आइए देखते हैं कितना आप खुद देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा कि यह कितना लाभदायक है। और इसमें मैंने आसनों, जो मुख्य आसन हैं और जो लाभ बताए गए हैं ग्रंथों के अनुसार, वह मैं इसमें नोट करके रखा है। और और सभी जितने भी आसन बताए गए हैं सभी में लाभ नहीं बताए गए हैं, कुछ मुख्य आसनों में ही लाभ बताया गया है। तो आइए जानते हैं किन आसनों में लाभ बताया गया है और किस ग्रंथ में क्या बताया गया है। चलिए ध्यान से समझें विद्यार्थियों। सबसे पहले आसन की सिद्धि से जाड़ा गर्मी आदि द्वंद्वों को आघात नहीं लगता। यह किसमें है? यह योग सूत्र में है। और कहाँ पर है? दूसरे अध्याय में 48 नंबर का सूत्र है। क्या ला, क्या लाभ है आसन, यानी इसमें मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं लाभ ही बता रही हूँ सभी का, वो चाहे रोगों पर लाभ हो या मोक्ष में लाभ हो या किसी प्रकार की सिद्धि में लाभ हो, इसमें लाभ ही मैं बताऊंगी। तो देखो, आसन की सिद्धि से जाड़ा गर्मी आदि द्वंद्वों का आघात नहीं लगता है। योग सूत्र में दूसरे अध्याय में 48 नंबर का सूत्र है। ठीक, दूसरा, आसन मानसिक तथा शारीरिक स्थिरता प्रदान करता है, आरोग्य तथा शरीर में हल्कापन का अनुभव लाता है। आसन के क्या लाभ हैं? यानी आसन जब सिद्ध हो जाता है तब लाभ जो प्राप्त होते हैं वही। तो आसन मानसिक तथा शारीरिक स्थिरता, आरोग्य तथा शरीर में हल्कापन का अनुभव लाता है। यह किसमें बताया गया? यह हठ प्रदीपिका में 1.19 यानी पहले अध्याय में और 19वें नंबर का सूत्र है जो कि इसमें बताया गया है। क्या बताया गया? आसन मानसिक तथा शारीरिक स्थिरता प्रदान करता है और आरोग्य तथा शरीर में हल्कापन का अनुभव लाता है। और घृण संहिता में क्या बताया गया है? आसनों से शरीर दृढ़ होता है। यह घेरंड संहिता में बताया गया है 1.10। अब यह समझ लेना कि वो जो पॉइंट से पहले वो अध्याय है और जो पीछे लिखे जैसे कि 1.10 है तो ये अध्याय हुआ, ये सूत्र नंबर हुआ। ठीक, तो दोबारा समझ लें इसी वक्त ताकि याद हो जाए। देखो, आसन की सिद्धि से जाड़ा गर्मी आदि द्वंद्वों का आघात नहीं लगता है, योग सूत्र में बताया गया है। आसन मानसिक तथा शारीरिक स्थिरता, आरोग्य तथा शरीर में हल्कापन का अनुभव लाता है, हठ प्रदीपिका में बताया गया है। और आसनों से शरीर दृढ़ होता है, यानी शरीर में दृढ़ता लाता है, तो ये घृण संहिता में बताया गया है। ठीक, अब आगे समझते हैं। ये हो गया जो है सिद्धि लाभ के।
डेफिनेशन समझ लीजिए आप, और ये हो गया। अब पश्चिमोत्तासन, पश्चिमोत्तासन आसन को समझते हैं। अब पश्चिमोत्तासन के क्या लाभ बताए गए हैं हठ प्रदीपिका में, देखो अघृण संहिता में तो बताया ही नहीं गया है। देखो प्राण का सुषुम्ना में संचार, जठराग्नि प्रज्वलित, उदर पतला तथा आरोग्य लाभ होता है। पश्चिमोत्तासन के क्या लाभ बताया गया है हठ प्रदीपिका में? पश्चिमोत्तासन आसन है घृण संहिता में, लेकिन लाभ वर्णित नहीं है। तो और हठ प्रदीपिका में इसके लाभ वर्णित हैं। इन्हीं सब, यही सब तो कंफ्यूज करते हैं, तो ध्यान से समझना। देखो प्राण का सुषुम्ना में संचार करना, जठराग्नि प्रज्वलित होना, जठराग्नि जो पेट की अग्नि होती है जो भोजन पचाती है, उदर पतला करना, जब भोजन सही पचेगा तो पेट बाहर नहीं निकलेगा, यानी उदर पतला करना, और आरोग्य किसी प्रकार का रोग नहीं उत्पन्न होता, आरोग्य लाभ होता है। तो प्राण का सुषुम्ना में संचार, जठराग्नि प्रज्वलित, उदर पतला तथा आरोग्य लाभ होता है। हठ प्रदीपिका में 1.29 ये बताया गया। अब मयूर आसन को समझते हैं। समस्त रोग नाशक, उदर, गुल्म आदि दोषों को दूर कर कुपथ्य भोजन को भी अच्छी तरह यह पचाता है। जठराग्नि को इतना प्रदीप्त करता है कि विष भी भस्म हो जाए। यानी दोबारा समझ लें ये, और ये हठ प्रदीपिका में बताया गया है इसका लाभ 1.33 में नंबर सूत्र में। तो समस्त रोग नाशक, समस्त रोग नाशक, उदर, गुल्म आदि दोषों को दूर कर कुपथ्य भोजन, यानी कुपथ्य मतलब जो कुपथ्य, पथ्य भोजन नहीं, यानी बेकार भोजन जो होते हैं, जो खा लेते हैं, जैसे कुपथ्य, इन इनमें यह बताया गया ना पथ्य और कुपथ्य, जो खाए, जो साधकों को नहीं लेने चाहिए वो कुपथ्य है। कुपथ्य भोजन को भी अच्छी तरह यह पचा देता है और जठराग्नि को इतना प्रदीप्त करता है कि विष भी भस्म हो जाए। अगर यानी विष में, अब ये समझना, समझाने के लिए है विद्यार्थियों कि अगर कोई विष भी खा ले तब भी वह भस्म हो जाए, लेकिन ऐसा आप कभी लाइफ में यूज नहीं करना कि आप अपने ऊपर ही प्रयोग करना शुरू करें या किसी दूसरे पर प्रयोग करें। बस इसकी एक महानता बताई गई है मयूरासन की। मयूरासन आप करेंगे तो समस्त रोग नाशक, उदर गुल्म आदि दोषों का, दोषों को दूर कर कुपति भोजन को भी अच्छी तरह पचाता है, जठराग्नि को इतना प्रदीप करता है कि विष भी भस्म हो जाए। ठीक, अब विद्यार्थियों भद्रासन के लाभ आप देख लें। सभी व्याधियों को नाश करने वाला, सभी व्याधियों को नाश करने वाला, यह हठ प्रदीपिका में भी यही बताया गया और घृण संहिता में, संहिता में भी यही बताया गया। हठ प्रदीपिका में 1.54 में बताया गया और घृण संहिता में 2.11 में बताया गया। भद्रासन का क्या लाभ बताया गया? सभी व्याधियों को नाश करने वाला यह है। कब? जब इसमें सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। ठीक, अब पद्मासन का देख लें, सभी रोगों को नष्ट करने वाला पद्मासन के द्वारा सभी रोग नष्ट हो जाते हैं, यानी यह सभी रोगों को नष्ट करने वाला है। हठ प्रदीपिका में भी बताया गया, घृण संहिता में भी यही लाभ बताया गया। हठ प्रदीपिका में 1.47 में और घृण संहिता में 2.9 में, यानी सभी रोगों को नष्ट करने वाला। ठीक, अब सिद्धासन का समझ रहे, मोक्ष द्वार, मोक्ष द्वार का भेदन करने वाला सिद्धासन, मोक्ष द्वार का भेदन करने वाला। हठ प्रदीपिका में भी, घृण संहिता में भी, हठ प्रदीपिका में 1.35 नंबर पर और घृण संहिता में 2.8 नंबर पर। ठीक, शवासन का लाभ बताया गया है, थकान को मिटाकर मानसिक शांति प्रदान करना, हठ प्रदीपिका में भी, घृण संहिता में भी, और हठ प्रदीपिका में 1.32 टू और घृण संहिता में 2.20। ठीक, अब मुक्तासन और वज्रासन के लाभ, सिद्ध प्रदायक करने वाला क्या है, सिद्धियां इससे प्राप्त होती हैं, यानी सिद्ध प्रदायक करने वाला। घृण संहिता में केवल बताया गया, हठ प्रदीपिका में नहीं बताया गया है। और घृण संहिता में 2.12 से लेकर 13 तक, यानी मुक्तासन वज्रासन दोनों है ना, तो 2.12 से 13 तक सिद्ध प्रदायक यानी सिद्धि प्रदान करने वाला यह है। अब भुजंगासन, भुजंगासन शरीरस्थ अग्नि को बढ़ाने वाला, शरीरस्थ अग्नि को बढ़ाने वाला और सब रोगों का नाशक है, कुंडलनी शक्ति का जागरण करने वाला। भुजंग भुजंगासन के क्या लाभ हैं, ध्यान से समझे। शरीरस्थ अग्नि को बढ़ाने वाला और सब रोगों का नाशक है, सभी रोगों का यह नाशक है, और कुंडलनी शक्ति को जागरण करने वाला, अर्थात कुंडलनी भी इससे जागृत हो जाती है भुजंगासन से। और यह घृण संहिता में बताया गया है 2.43 में और हठ प्रदीपिका में नहीं बताया गया है। यह इस आसन को भी नहीं बताया गया, और जब आसन बताया नहीं गया तो लाभ कहाँ से बता देंगे। तो भुजंगासन का शरीरस्थ अग्नि को बढ़ाने वाला और सब रोगों का नाशक है, कुंडलनी शक्ति का जागरण करने वाला है। विद्यार्थियों मत्स्यासन समझते हैं, यह रोगों को नष्ट करने वाला, रोगों को नष्ट करने वाला, इसका लाभ बताया गया है। और घृण संहिता में बताया 2.22 में, हठ प्रदीपिका में नहीं बताया गया। मकरासन शरीरस्थ अग्नि को तीव्र करने वाला, मकरासन के द्वारा शरीरस्थ अग्नि तीव्र होती है, यानी यह आसन शरीरस्थ अग्नि को तीव्र करने वाला है घृण संहिता में 2.40 में, हठ प्रदीपिका में नहीं। और सिंहासन सर्वरोगनाशक, सिंहासन सर्वरोगनाशक घृण संहिता में बताया गया और 2.16 में बताया गया है। ठीक, और सिद्धासन विद्यार्थियों समझ लें दोनों ग्रंथों के अनुसार, यह सिंहासन का लाभ तो जो है सर्वरोग नाशक बताया गया केवल घृण संहिता में, ठीक। और सिद्धासन समझ लें, मोक्ष द्वार खुल जाता है। आप आगे और थोड़ा समझ लें, हठ प्रदीपिका में क्या बताया गया सिद्धासन के लिए, क्योंकि यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। सिद्धासन के समान दूसरा कोई आसन नहीं है, यानी सबसे बेस्ट आसन इन्होंने सिद्धासन को बताया गया बताया है। और केवल कुंभक के समान कोई कुंभक नहीं है, खेचरी के समान कोई मुद्रा नहीं है, नाद के समान कोई लय नहीं है। यह हठ प्रदीपिका में बताया गया है, यह बताया गया है। देखो यहाँ पर सभी चीज़ें निकल कर आ गई, यानी खे मुद्रा में खेचरी सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन्होंने बताया, केवल कुंभक को मोस्ट इम्पॉर्टेंट बताया, और आसनों में सिद्धासन को बताया, और नाद को, नाद के समान कोई लय नहीं, यानी लयों में नाद को इम्पॉर्टेंट बताया है। सिद्धासन यानी मोक्ष द्वार खुल जाता है इससे। और सिद्धासन के और क्या बता, बताया हठ प्रदीपिका में, यानी स्वात्मा राम जी ने क्या बताया सिद्धासन के आगे कि सिद्धासन के समान दूसरा कोई आसन नहीं, केवल कुंभक के समान कोई कुंभक नहीं, खेचरी के समान कोई मुद्रा नहीं, और नाद के समान कोई लय नहीं, ठीक। अब विद्यार्थियों सिद्धासन का लाभ उन्होंने थोड़ा सा बताया है घृण संहिता में कि सिद्ध होने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। अब जैसे इसमें सिद्धासन में बताया है कि मोक्ष द्वार खुल जाता है हठ प्रदीपिका में, और इसमें बताया गया सिद्ध होने से मोक्ष की प्राप्ति हो प्राप्ति होती है। बात वही है लेकिन थोड़ा सा शब्दों को बदल दिया गया है बस। गोरक्षासन के लाभ बताए हैं घृण संहिता में, सिद्ध प्रदान करने वाला, गोरक्षण गोरक्षासन से सिद्ध, यह सिद्ध प्रदान करने वाला है, ठीक। चलिए अब इनमें हमने मुख्य आसनों को बता दिया है जिनमें लाभ बताया गया है, क्योंकि सभी आसनों के लाभ नहीं बताए गए हैं ग्रंथों में, तो और अगर पूछे जाएंगे तो इसी में से ही पूछा जाएगा, तो ये ठीक से आप सभी याद कर लेना। अब चलिए आगे थोड़ा समझते हैं। और विद्यार्थियों क्वेश्चन बनाने से तो कोई भी किसी तरह घुमा के बता देंगे, नहीं बाद में ये मत कहना कि इसी आस, इसी आसन से नहीं आया, लेकिन जो ग्रंथ में जो बताया गया उसी से क्वेश्चन बनाया जाएगा, अलग से तो बना बनेगा नहीं। अब चलिए आगे, मेरे कहने की यही मतलब, अब चलिए आगे समझते हैं, थोड़ा मुख्य चीज़ों को समझ लें इसी वक्त, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। हठ प्रदीपिका के अनुसार हठ प्रदीपिका में पंद्रह आसन बताए गए हैं, और मुख्य देखे देखिए मुख्य कितने आसन बताए, चार आसन बताए इन्होंने, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन, भद्रासन। सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन, भद्रासन। स्वात्माराम ने अपने ग्रंथ हठ प्रदीपिका में चार मुख्य पंद्रह आसनों में से चार मुख्य आसन बताया, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन, भद्रासन, और इन चारों में से सबसे मुख्य सिद्धासन है, ठीक, जो अभी मैंने आपको बताया। अब चलिए थोड़ा और आगे समझें, इसी में हठ योग के अभ्यास यानी अभ्यास क्रम हठ प्रदीपिका के अनुसार सबसे पहले आसन, फिर प्राणायाम, फिर मुद्रा, फिर नादनुसंधान का अभ्यास करना चाहिए सबसे पहले। और ये इनका जो है ये इनका अध्याय भी इसी तरह है, यानी उपदेश भी है और पांच है, लेकिन पांचवा अपने हिसाब से यानी औषधि पर है, लेकिन मुख्य यही है बताया गया चार क्रम, आसन, प्राणायाम, मुद्रा, नादनुसंधान, ठीक, का अभ्यास करना है। सबसे पहले आसनों को सी जो है आसनों में सफल होना, फिर प्राणायाम में, फिर मुद्रा में, फिर नादनुसंधान में, ठीक। अब चलिए आगे समझते हैं अभ्यास सिद्धि का समय। अब यह यह क्वेश्चन आया भी है, पूछा भी गया था पिछली बार। अभ्यास सिद्धि का समय ब्रह्मचारी, मिताहारी, त्यागी तथा योग के प्रति पूर्ण समर्पित साधक का योग एक वर्ष या उससे कुछ अधिक में सिद्ध हो जाता है। इसमें कोई संदेश नहीं, संदेह नहीं। स्वात्माराम जी कहते हैं कि अभ्यास सिद्धि कैसे सिद्ध हो जाता, कितने समय में सिद्धि हो जाती है? तो ब्रह्म जो ब्रह्मचारी हो, मिताहारी हो, त्यागी हो तथा योग के प्रति पूर्ण समर्पित यानी पूरी तरह समर्पित हो साधक, उसका एक वर्ष है, उसका योग एक वर्ष या उससे कुछ अधिक समय में वह उसका योग सिद्ध हो जाता है, यानी थोड़ा बहुत सा और समय लग जाएगा लगेगा, लेकिन एक वर्ष में सिद्ध हो जाएगा। बस थोड़ा सा चाहे और थोड़ा लग सकता समय बाकी। और और इसमें वो बताते हैं कि इसमें कोई संदेह भी नहीं है, ऐसा ऐसा वो प्रमाणित करते हैं स्वात्माराम जी। यानी अब यह पॉइंटों में नोट कर लें, ब्रह्मचारी, मिताहारी, त्यागी तथा योग के प्रति पूर्ण समर्पित साधक का योग एक वर्ष या उससे कुछ अधिक में सिद्ध हो जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। विद्यार्थियों, अब घृण घृण संहिता के अनुसार थोड़ा सा जो मुख्य है वो आप समझ लें, देखो, क्योंकि इससे भी क्वेश्चन बन सकता है। सावधानियां सबसे पहले समझें, यानी प्राणायाम से पूर्व सावधानियां जो इन्होंने बताई हैं वो समझ लें। स्थान, सबसे पहले स्थान निर्धारण, फिर काल निर्धारण, फिर मिताहार, फिर नाड़ी शुद्धि। यानी इन्होंने किस किस तरह बताया है प्राणायाम से पूर्व सावधानियाँ, स्थान, काल, मिताहार, नाड़ी शोधन। और यह यही क्रम में है, इसको क्रम में ही आपको याद करना है। सबसे पहले स्थान, फिर काल, फिर मिताहार, फिर नाड़ी शोधन। पहले स्थान को चुनें, फिर काल निर्धारित करें, फिर मिताहार का पालन करें, फिर नाड़ी शुद्धि करें, उसके बाद प्राणायाम करें। ठीक, घृण से घृण ऋषि के अनुसार घृण संहिता में यानी अपने ग्रंथ में बताया है। ये मेन पॉइंटों को नोट कर लें। और विद्यार्थियों यह भी ध्यान दें, अगर इन सब के विषय में हठ प्रदीपिका और घृण संहिता के विषय में विस्तार से जानना चाहते हैं तो पिछले वीडियो हमने बना रखा है, फुल कंप्लीट वीडियो बना रखा है इन ग्रंथों पर, आप जाकर वहाँ विस्तार से समझ सकते हैं। प्राणायाम यानी पूरे, यानी कुछ भी उसमें मिस नहीं किया है, इसमें हमने मेन मेन रखा है जिसको आप याद कर सकें।
और चलिए अब कुछ आसनों को हमने रख दिया है कि किस ग्रंथ में कितने आसन हैं, या भी आप इसी वक्त नोट करना चाहें नोट कर लें। देखो, सिद्ध सिद्धांत पद्धति में तीन आसन हैं, शिव संहिता में चार आसन हैं, हठ प्रदीपिका में पंद्रह आसन हैं, घृण ऋषि ने बत्तीस आसन बताए हैं अपने कौन से ग्रंथ ग्रंथ में? घृण संहिता में। और हठ प्रदीपिका के रचनाएं कौन है? श्री स्वात्मा राम हैं। और सिद्ध सिद्धांत पद्धति के जो है रचनाकार कौन है? गोरक्षनाथ जी हैं। और शिव संहिता के भगवान शिव हैं। और हठ हठ रत्नावली में कितने आसन बताए हैं? चौंतीस आसन बताए, लेकिन अगर एट्टी फोर लिखा रहा कहीं तो आप एट्टी फोर को भी टिक कर सकते हैं, लेकिन एट्टी फोर में भी इन्होंने चौंतीस आसनों को मुख्य बताया है। और इसके रचनाएं कौन है? श्री निवासा, ठीक। और वशिष्ठ संहिता में कितने जो है बताए हैं आसन? तो दस। योग वशिष्ठ में एक भी आसन नहीं बताया गया, लेकिन वशिष्ठ संहिता में दस आसन बताए गए हैं। और इनको मुनि वशिष्ठ ने बताया अपने पुत्र को, अपने पुत्र शक्ति को, ठीक। विद्यार्थियों, सिद्ध सिद्धांत पद्धति में तीन आसन बताए गए हैं, सिद्धासन, पद्मासन, स्वस्तिकासन। और शिव संहिता में बताया है भगवान शिव ने सिद्धासन, पद्मासन, स्वस्तिकासन और उग्रासन। उग्रासन वही पश्चिमोत्तासन ही है, लेकिन इन्होंने नाम उग्रासन का दिया है। तो विद्यार्थियों, और ये हठ प्रदीप का और घृण ऋषि को इन, इन सब आसनों का हमने डिटेल से अपने वीडियो में समझा रखा है, आप पिछले जाकर देख सकते हैं। तो आशा करते हैं आपने अच्छे समझ लिया होगा। जहाँ कहीं ना समझ में आया कमेंट बॉक्स में शेयर करें, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी, लेकिन आप खुद देखिए, दूसरे बच्चों को भी शेयर करिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद विद्यार्थियों।